Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Vikas31tech में। तो फ्रेंड्स, आपने यूट्यूब पर काफ़ी सारी ऐसी वीडियोस देखी होंगी जिसमें लोग अपनी वीडियो में बोलते भी रहते हैं और उनकी वीडियो में बैकग्राउंड में म्यूज़िक भी चलता रहता है। तो आपके माइंड में भी इस तरीके का आता होगा कि मैं भी अपनी वीडियो में इस तरीके का म्यूज़िक लगाऊं, पर आपको लगाना नहीं आता। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि आप भी अपनी यूट्यूब वीडियो के अंदर बैकग्राउंड म्यूज़िक कैसे लगा सकते हैं, कैसे उसे ऐड कर सकते हैं। बहुत ही आसान तरीका मैं आपको सिखाऊंगा। तो वीडियो छोटी सी है पर बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, इसलिए वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं, पहली बार मेरे चैनल के ऊपर आए हैं, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन के ऊपर, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। तो अपनी वीडियो के अंदर बैकग्राउंड म्यूज़िक लगाने के लिए आपको एक एप्लीकेशन के अंदर जाना है जिसका नाम है काइन मास्टर, जो बहुत ही अच्छी एप्लीकेशन है वीडियो एडिटिंग के लिए। तो मैं काइन मास्टर के एप्लीकेशन को यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ। तो ये काइन मास्टर का इंटरफेस आ गया, इसका होम पेज, ठीक है। यहाँ पे सेंटर में जो प्लस का है सिंबल, इस पर क्लिक करना है आपको और यहाँ से आपको अपनी वीडियो का साइज़ आपको पता ही है सिक्सटीन रेशियो नाइन आपको सिलेक्ट करना है और गैलरी में से आप जिस वीडियो में बैकग्राउंड म्यूजिक लगाना चाहते हैं वो आपको सिलेक्ट कर लेनी है। तो मैं इस पर क्लिक करके गैलरी में से उस वीडियो को यहाँ पे, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने उस वीडियो को यहाँ पे इंपोर्ट कर लिया है, ठीक है। अब इसमें बैकग्राउंड म्यूज़िक कैसे लगाना है आपको, बैकग्राउंड म्यूज़िक आपको वो नॉन कॉपीराइट लगाना है जिस पे कॉपीराइट ना आए। तो इस तरह का बैकग्राउंड म्यूज़िक आपको सबसे पहले डाउनलोड करना पड़ेगा, वो आप यूट्यूब लाइब्रेरी से कर सकते हैं, ठीक है। या यूट्यूब पर आप सर्च भी करेंगे तो आपको बहुत सारे नॉन कॉपीराइट म्यूज़िक, जब आप लिख के सर्च करेंगे नॉन कॉपीराइट बैकग्राउंड म्यूज़िक, तो आपको बहुत सारे म्यूज़िक मिल जाएंगे और आप वहाँ से ले सकते हैं, ठीक है। तो वो आपको अपने फ़ोन के अंदर कर लेने हैं। फ़ोन के अंदर जब आ जाएंगे तो उसके बाद आपके गैलरी में वो आ जाएंगे। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको ऑडियो वाले सेक्शन के पे यहाँ पे आप देख सकते हैं, सबसे आगे हम आ गए मीडिया लेयर रिकॉर्ड और ऑडियो का यहाँ पे ऑप्शन है, तो हमें ऑडियो वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे वो सॉन्ग आपका आ जाएगा जब आप उसे डाउनलोड कर लेंगे बैकग्राउंड म्यूज़िक को, ठीक है। तो वो आपका म्यूज़िक यहाँ पे आ जाएगा। मैं आपको सिखाने के लिए बता रहा हूँ, ठीक है। जब वो यहाँ पे आ जाएगा उसके बाद आपको क्या करना है, जैसे मान लीजिए अगर मैं आपको यहाँ पे कुछ भी लगा के दिखाऊं, यहाँ इनमें से कोई सॉन्ग अगर मैं यहाँ पे लगा के दिखाऊं आपको, ठीक है, तो वो किस तरीके से, जैसे ये वाला सॉन्ग है मान लीजिए वो, ठीक है, द एक्सपोज न्यू टून वाला, ठीक है, वो आपका बैकग्राउंड म्यूज़िक है। तो आपको सिंपल इसके ऊपर क्लिक करना है।
क्लिक करने के बाद आपके सामने ये प्लस का जो आइकन आ रहा है सॉन्ग के आगे, बैकग्राउंड म्यूज़िक जो होगा आपका, उसके आगे आपका इस तरीके से प्लस का आइकन आ जाएगा। तो मैं इस प्लस वाले आइकन पे क्लिक कर दूंगा तो आप देख सकते हैं ये मेरा नीचे यहाँ पे ऐड हो गया। ऊपर इस पे मैं डन पे क्लिक कर दूंगा तो ये नीचे मेरा बैकग्राउंड म्यूज़िक लग गया है। अब इस बैकग्राउंड म्यूज़िक की जो वॉइस है इसको सिलेक्ट करना है और यहाँ से ये वॉल्यूम का जो सिंबल आ गया सबसे पहले पे इस पर क्लिक करना है और इसके वॉल्यूम को आपको बिल्कुल लो कर देना है, दस से नीचे रखना है आपको, ठीक है। यहाँ पे आप सात आठ के आसपास भी रख सकते हैं। तो मैं इसे नीचे कर देता हूँ छः, ये मैं ये एडजस्ट करना है आपको, ठीक है, आठ परसेंट कर दिया, ठीक है। तो ये अब आपकी वीडियो के बैकग्राउंड में लग गया। अब ये मान लीजिए आपकी वीडियो लंबी है और ये यहीं पे ख़त्म हो गया है, तो आपको क्या करना है, इसे सिलेक्ट करना है और यहाँ पे एंड पे आ जाना है और फिर से ऑडियो में जाके उसको दोबारा से यहाँ इंपोर्ट कर देना है। इस तरीके से आप अपनी पूरी वीडियो के अंदर इसे लगा सकते हैं। जब आपका पूरा लग जाए इसमें बैकग्राउंड म्यूजिक, उसके बाद आपको ये ऊपर शेयर वाला जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करना है और इस वीडियो को एक्सपोर्ट कर लेना है। एक्सपोर्ट करते ही ये आपकी वीडियो बन जाएगी और इसमें बैकग्राउंड म्यूजिक भी लग जाएगा।
तो फ्रेंड्स, अब आप सीख गए होंगे कि आप किस तरीके से अपनी यूट्यूब वीडियो के अंदर बैकग्राउंड म्यूज़िक को ऐड कर सकते हैं और अपनी वीडियो को और ज़्यादा इंटरेस्टिंग बना सकते हैं देखने वालों के लिए। तो अगर फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन आ रहा है आपके माइंड में, कोई क्वेरी है, तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.